इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Unjha Chandraprabha Vati यानी कि Loh-Shilajit Yukta tablet सर्वोत्तम गुणवत्ता वाली जड़ी बूटियों से बनी दवाओं के साथ 100% प्राकृतिक और सुरक्षित उत्पादों की एक श्रृंखला है। उंझा की स्थापना स्वतंत्रता पूर्व युग में गुजरात राज्य में हुई थी। यह वर्षों के समर्पित शोध के साथ सर्वोत्तम आयुर्वेद का संयोजन करता है। निर्माण के हर चरण में उन्नत फार्मास्यूटिकल प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग के माध्यम से बैच टू बैच प्रदर्शन और पूर्ण शुद्धता और सुरक्षा सुनिश्चित की जाती है। कंपनी ने लंबे समय से खुद को भारतीय दवा बाजार में अग्रणी के रूप में स्थापित किया है। इसे हर्बल स्वास्थ्य देखभाल उत्पादों के डिजाइन, निर्माण और विपणन के लिए आईएसओ 9001 2000 प्रमाणन प्रदान किया गया है। इन उत्पादों को चिकित्सा बिरादरी में स्वीकृति मिल गई है और ये दुनिया भर के उपभोक्ताओं की स्वास्थ्य और व्यक्तिगत देखभाल की ज़रूरतों को पूरा करते हैं। चंद्रप्रभा वटी यानी कि जिसे चंद्रप्रभा गुलिका और चंद्रप्रभा वाटिका भी कहा जाता है, एक आयुर्वेदिक शास्त्रीय दवा है जिसका उपयोग गुर्दे, मूत्राशय के रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। मूत्रपथ, अग्न्याशय, हड्डियां, जोड़ और थायराइड ग्रंथि, मधुमेह, पुरुषों की समस्याओं, महिलाओं की समस्याओं और मानसिक विकारों के प्रबंधन में भी इसकी सिफारिश की जाती है। चंद्रप्रभा वटी पेशाब करने में कठिनाई, गुर्दे की पथरी, बार बार पेशाब आना, मूत्र असंयम, प्रोस्टेट वृद्धि, पुरुष बांझपन, नपुंसकता, स्वप्नदोष, मधुमेह और दर्दनाक मासिक धर्म यानी कि कष्टोत्तर्व, ओलिगोमेनोरिया, एमेनोरिया, पॉलीसिस्टिक डिम्बग्रंथि रोग, चिंता, मानसिक तनाव और अवसाद में फायदेमंद है। डोट। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सामान्य दुर्बलता और थकान। चंद्रप्रभा वटी का उपयोग सामान्य दुर्बलता को कम करने और शारीरिक शक्ति बढ़ाने के लिए संपूर्ण स्वास्थ्य टॉनिक और पूरक के रूप में किया जाता है। ये थकान को कम करता है और शरीर को ताजगी के साथ पुनर्जीवित करता है। दो, मानसिक थकान और तनाव। मानसिक थकान और मानसिक तनाव को कम करने के लिए ये फायदेमंद है। ये छात्रों को उनके अध्ययन संबंधी तनाव को कम करने और याददाश्त में सुधार करने में भी मदद करता है। तीन, उच्च रक्तचाप और क्षिप्रहृदयता। चंद्रप्रभा वटी रक्तचाप को कम करके और हृदय को शक्ति प्रदान करके इस मामले में प्रभावी रूप से मदद करती है। ये हृदय की धड़कन को भी कम करता है और हृदय गति को बढ़ाता है, यानी कि टैचिकार्डिया। चार, गठिया और बढ़ा हुआ यूरिक एसिड स्तर। ये शरीर से क्रिएटिनिन, यूरिया और यूरिक एसिड जैसे हानिकारक विषाक्त पदार्थों के उत्सर्जन को बढ़ाता है। ये किडनी के प्राकृतिक कार्यों को सही करता है और अतिरिक्त यूरिक एसिड को खत्म करने में मदद करता है।
हालांकि इसका यूरिक एसिड उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ सकता है, लेकिन ये गुर्दे के माध्यम से यूरिक एसिड के उत्सर्जन को उत्तेजित करके यूरिक एसिड के स्तर को कम कर सकता है। पाँच। गठिया। ये पीठ के निचले हिस्से के दर्द, रीढ़ की हड्डी के गठिया और घुटने के पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी उपयोगी है। इसमें शक्तिशाली सूजनरोधी और हल्के एनाल्जेसिक गुण हैं। ये जोड़ों के विकारों में दर्द और सूजन को कम करता है। छह। एमेनोरिया, ओलिगोमेनोरिया और डिस्मेनोरिया। हालांकि इसका हल्का इमेनोगॉग प्रभाव होता है, लेकिन यह महिलाओं में हार्मोनल संतुलन को सही कर सकता है, जो अंततः अनुपस्थित मासिक धर्म, हल्की मासिक धर्म और दर्दनाक अवधि जैसी समस्याओं को ठीक करता है। यह मासिक धर्म के दौरान मासिक धर्म की ऐंठन और पेट के निचले हिस्से में दर्द को कम करता है। सात। अत्यधिक गर्भाशय रक्तस्राव और गर्भाशय पॉलीप। अत्यधिक गर्भाशय रक्तस्राव के कई कारण होते हैं, लेकिन सबसे आम कारण गर्भाशय पॉलीप है। पॉलीप्स के आकार को कम करने के लिए चंद्रप्रभा वटी कचनार गुग्गुल के साथ काम करती है। हालांकि यदि रक्तस्राव मुख्य चिंता है तो रक्तस्राव को रोकने के लिए अन्य दवाओं की भी आवश्यकता होती है। आठ। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम यानी कि पीसीओएस चंद्रप्रभा वटी सिस्ट को हटाती है और डिम्बग्रंथि समारोह को ठीक करती है। चंद्रप्रभा वटी वास्तव में प्रजनन प्रणाली के सभी अंगों और श्रोणी अंगों के लिए एक टॉनिक है। ये पीसीओएस बीमारी के लिए भी एक बेहतरीन उपाय है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।